मिरंकारी सत्संग वालों एवं जिलास्पताल के कमचारियों के संयुक्त सम्धान करने की पहज जिलास्पताल के जल भरावा उपर खावर मार्ग को सरी कराने का कारे किया गया जिसमें कई चेकिसकों के मुधूद्गी भी रही इस बारे में जिलास्पताल के वर्ष्च के सक्डाक्टर आलोक कुमान ने बताया कि बीते दुनों जिलादिकारी मवद्या के नेचन में उन्होंने आउट एरिया को दूस्त कराने के पर समधान की माध्यम से कराने पर जोज दिया था प्रोजाबाद से गौरावडाटर रिपोर्ट एस केच ने हुग जिलास्पताल में आज किस तरीकी का आयोजन किया गया है आज ये स्वच्ता के संबंदे सभाई अव्यान का आयोजन किया गया है और ये निरंकारी मिसंद से श्यद्गुर भावा हर्देव सिंग जी महरा चलाया जा रहा है उनका यही संदेश्ता कि गंदगी अंदर हो या बाहर दोनों यहान कार करें इसलिए हमको सफाई पर किसे ध्यान देना जाईए कहीं भी इदर उदर हमको गंदगी नहीं पहलानी जाईए जैसके लिखाए दीवालों पर पीग मार देते हैं इदर उदर अपीक उचा लें खूला खूड़े दान में डालें ब्रच लगाओ विस्व बचाओ इस तरीके से यह नंकारी मिशन का पैगाम है और यह जन जन तक के आवाज लगाई जा रही है कि हमेशा इसको हमें काइम रखना है फिर्ट वर्ट इसी वाद हम हम सरकारी ऑस्पिटलों में नदियों में रेल्वे स्टेशनों पर यह सफाई अभ्यान बरहे ही लगन के साथ करते हैं आज यह पुरयावाद ब्रांच से और यह यह नंबर पांचों पांचों पास्पीश के जवान और बैनों भाई इस सरकारी ऑस्पिटल में वहले ही अपने चदगुरू के आद सब्सक्राइब करेंगे यह हमारे जो नेतरोग विभाग है इसके सामने पानी जमा हो रहा था थोड़ी सी सड़क तूटी होई थी तो उसमें पानी भर जाया करता था जिसकी वेसे डर लगा रहता था कि जो बुजुर्ग लोग अपनी आख दिखाने आते हैं कहीं उनको कि से और तरह क्या चोट चोट ना लग जाए तो इसके लिए यह विशेश अभियान चला कि हमारे यह मलवा पड़ा हुआ था थोड़ा जो बिल्डिंग रिपेर हुई थी उसका किंकड पत्थर थे उसमें और सिमेंटेड पोर्शन थे टूटे हुए फर्षों के तो वह आज आज हमारे यह निरंगकारी जो सत्संग वाले हैं यह लोग आई हुए हैं इन्होंने इच्छा जाहिर करी थी कि यह हमारे यह आज श्रमदान करें विगत सप्ता जब डवा गंतुक आधर्णिये जिलादिकारी महोदया हमारे आई थी तो उन्होंने हमारे आउट इसकर्ट एरियाज में थोड़ा सा सफाई पे ध्यान देने के लिए जोर दिया था और उनका यह सुझाव था यह आदेश थे कि हम श्रमदान कराके यह अपने आउट इसकर्ट एरिया में कारे करें तो उसी के तहत आज निरंगकारी सत्संग वालों के सयोग से और हमारे करमचारी सा अंदर का तो आप लोग समय समय पे देखते रहते हैं हमारे यह डेली प्रक्रिया है निरंतर प्रक्रिया है वो तो हमारे सफाई चलती ही रहती है लेकिन जो आउट इसकर्ट जो अक्सर छूड़ जाता है जैसे आने जाने वाले लोग गंदगी फैला जाते हैं उसको दिखेगा पानी के लिए एक संस्था से हमारी बात हुई थी रहना कला की है उन्होंने अपना बीच में टेंकर रखवाया भी था किनी कारणों से वो डिस्टब हो गया है दूसरा जो हमारा अंदर हमने आरो लगवार रखा है वो अभी कल पर सो ही थोड़ा सा आरो में प्र उसके